Hello Friends, तो आप यहाँ पर देख सकते हो मेरे पास एक पुराना टीवी का किट पड़ा हुआ है। तो इस किट से आज हम amplifier box बनाने वाले हैं। तो इस amplifier से बहुत ही अच्छा आउटपुट मिलता है हमें। तो आप वीडियो को कंप्लीट देखिए, स्किप मत कीजिए, क्योंकि इसमें जो कनेक्शंस है वो मैं आपको बहुत ही आसानी से समझाने वाला हूँ। तो चलिए चलते हैं अपनी वीडियो की तरफ। ज़्यादातर टीवी में इसी किट को लगाया जाता है, ये कॉमन किट है। तो आपको सबसे पहले यहाँ पर amplifier का सेक्शन ढूंढना है। तो यहाँ पर है हमारा पावर सप्लाई का सेक्शन, तो उसी के सामने ही एक और सेक्शन है, ये है हमारा amplifier का सेक्शन। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि फाइव पिन की एक आईसी लगी हुई है, वो है हमारी ऑडियो की आईसी। तो इसका नंबर है T D A two zero zero three, मतलब ये है हमारी amplifier की आईसी। तो यह है हमारा amplifier सेक्शन। तो इसे हमें कट करना है, तो मैं जल्दी से इसे कट कर लेता हूँ। आप भी इसे बहुत ही आसानी से कट कर सकते हो क्योंकि इसके सारे सेक्शंस अलग होते हैं, तो इसका कोई भी यहाँ पर कनेक्शन कट नहीं होगा। तो जैसे मैं आपको यहाँ पर दिखा रहा हूँ, आपको साइड साइड से इसे कट करना है। तो यहाँ पर मेरे पास ब्लेड हेक्सा है, तो मैं इसी से इस पीसीबी को कट करने वाला हूँ। तो आप यहाँ पर देख सकते हो कि मैंने इस सेक्शन को अलग कर लिया है। बहुत ही अच्छे से मैंने इस पीसीबी को कट किया है। आपको भी एक बात का ध्यान रखना है कि इसके किसी भी ट्रैक को डैमेज नहीं होना चाहिए कट करते समय, नहीं तो जो हमारा amplifier board है वो वर्क नहीं करेगा। तो इस amplifier box का कैबिनेट बनाने के लिए यहाँ पर मैं एक्सटेंशन बोर्ड का जो बॉक्स होता है उसका मैं यूज़ करने वाला हूँ। तो इसका जो डायमेंशन है वो मैं आपको स्क्रीन पर दिखा दूंगा। तो इस बॉक्स में हम amplifier को फिट करेंगे। तो यहाँ पर मैं एक स्पीकर कनेक्टर लेने वाला हूँ, ये आपको मार्केट में आसानी से मिल जाएगा, और एक ऑन ऑफ स्विच चाहिए। तो सबसे पहले मैं यहाँ पर कुछ कटिंग करने वाला हूँ कंपोनेंट्स की। तो वो कौन-कौन से कंपोनेंट है वो मैं आपको आगे बताने वाला हूँ। तो यहाँ पर मैंने मार्क कर लिया है, तो इसे मैं कट कर लेता हूँ सबसे पहले। तो आप यहाँ पर देख सकते हो कि जो स्पीकर कनेक्टर है इसका साइज़ का मैंने यहाँ पर कट लगा दिया है रेक्टेंगुलर में, और एक हमारा वायर इनपुट के लिए, एक एलईडी के लिए, एक 12 वोल्ट फीमेल कनेक्टर के लिए मैंने यहाँ पर होल बनाया था और मैंने कनेक्टर को वहाँ पर कनेक्ट भी कर दिया है। उस टाइम की वीडियो क्लिप मेरे से डिलीट हो गई है, तो इसीलिए वो मैं आपको नहीं दिखा पाया। सबके लिए मैंने यहाँ पर कट लगा दिया है। तो अभी मैं आपको कनेक्शन समझा देता हूँ। तो ये जो हमारा 12 वोल्ट फीमेल कनेक्टर है, इसका ये नेगेटिव पिन है और ये पॉजिटिव पिन है। तो इसका हमें कनेक्शन करना है। तो आपको समझ में आए इसीलिए मैं कलर कोड का यूज़ करने वाला हूँ। रेड वायर मतलब पॉजिटिव और ब्लैक मतलब नेगेटिव। तो आप यहाँ पर देख सकते हो कि मैंने पॉजिटिव पिन में रेड वायर को कनेक्ट किया है और नेगेटिव में ब्लैक वायर को।
अभी हम ऑन ऑफ स्विच के कनेक्शन कर लेते हैं। तो हमें यहाँ पर एक रेड वायर लेनी है, तो इस वायर को हमें स्विच के नीचे वाले पिन पर कनेक्ट करना है। तो मैंने इस वायर को नीचे वाले पिन पर कनेक्ट कर दिया है। अभी हम इस स्विच को यहाँ पर फिक्स कर देते हैं। तो इसे फिक्स करने के बाद अभी जो हमारी पावर सप्लाई मतलब जो फीमेल कनेक्टर से जो वायर आ रही है उसे हमें स्विच के ऊपर वाले पिन पर कनेक्ट करना है। तो आप यहाँ पर देख सकते हो कि जो हमारी फीमेल कनेक्टर से रेड वायर आई थी उसे हमने स्विच से कंट्रोल कर लिया है। अभी हमारे दो वायर सप्लाई के बन चुके हैं स्विच के थ्रू। तो अभी हमने जो स्पीकर वायर कनेक्टर लिया था इसके मैंने दोनों पिन को कॉमन कर दिया है, मतलब जो दोनों नेगेटिव है उन्हें मैंने आपस में जोड़ दिया है और दोनों पॉजिटिव को भी आपस में जोड़ दिया है। क्योंकि इस बोर्ड में एक ही आईसी है तो इसमें लेफ्ट राइट कुछ नहीं होगा। तो आप एक आईसी से दो स्पीकर को भी चला सकते हो, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। तो अभी मैं इस स्पीकर कनेक्टर को फिक्स कर देता हूँ यहाँ पर। तो अभी मैं एक पोटेंशियोमीटर लेने वाला हूँ जिसे आप वॉल्यूम कंट्रोलर भी कह सकते हो। टेन के का मैं यहाँ पर पोटेंशियोमीटर यूज़ कर रहा हूँ। तो यहाँ पर मैंने होल बनाया था पोटेंशियोमीटर के लिए। तो सबसे पहले हम इस पोटेंशियोमीटर को यहाँ पर फिक्स कर देते हैं। तो पोटेंशियोमीटर को फिक्स करने के बाद यहाँ पर मैं ग्रीन कलर की एक एलईडी यूज़ करने वाला हूँ और वन के का एक रजिस्टर चाहिए। ग्रीन कलर की एलईडी के पॉजिटिव में हमें वन के का रजिस्टर को कनेक्ट करना है। तो इसे कनेक्ट करने के बाद तो इस एलईडी को हमें यहाँ पर फिट करना है जहाँ पर हमने एलईडी के लिए होल किया था। अभी मैं आपको बताता हूँ कि इस बोर्ड पर हमें कहाँ पर क्या-क्या कनेक्शंस करने हैं। तो आप सबसे पहले बोर्ड देख सकते हो कि बहुत ही सिंपल है कनेक्शन, कोई भी इसका हार्ड नहीं है। तो सबसे पहले हमें यहाँ पर देखना है कि सबसे बड़ा कैपेसिटर कहाँ पर है। तो आप यहाँ पर देख सकते हो कि ये बड़ा कैपेसिटर है, मतलब इसका जो सप्लाई का इनपुट है वो हमें यही, यही से देना है। यहाँ पर आप कैपेसिटर देख सकते हो सबसे बड़ा, यहाँ पर 16 वोल्ट का ये कैपेसिटर है। तो ये जो बड़ी लाइन आपको दिख रही है वो है नेगेटिव और जो अंदर की जो पिन है वो होती है हमारी पॉजिटिव। अगर आपको ऐसे समझ में नहीं आ रहा है तो आप कैपेसिटर के भी टर्मिनल से देख सकते हो, ऊपर जो नेगेटिव बना हुआ है कैपेसिटर का वो नेगेटिव होगा और ये पॉजिटिव। तो अभी हमें सप्लाई के लिए क्या करना है, जो हमारी स्विच से होकर जो रेड वायर आई है उसे हमें पॉजिटिव में कनेक्ट करना है और नेगेटिव को हमें नेगेटिव में कनेक्ट करना है कैपेसिटर के। तो कनेक्शंस बहुत ही सिंपल है फ्रेंड, मैं आपको फिर से बता देता हूँ कि जो सबसे बड़ा कैपेसिटर है वही हमारा इनपुट होता है। तो उसके पॉजिटिव में हमें सप्लाई का पॉजिटिव और नेगेटिव कनेक्ट करना है। तो आप यहाँ पर देख सकते हो कि मैंने कनेक्ट कर दिया है वायर को कैपेसिटर के। अभी हम स्पीकर के कनेक्शंस कर लेते हैं। तो मैंने जैसे कि आपको बताया था कि मैंने दोनों पिन को कॉमन किया है, एक नेगेटिव और एक पॉजिटिव। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि ये जो दो कनेक्टर बने हुए हैं कैपेसिटर के नीचे, ये हमारे स्पीकर के आउटपुट कनेक्शंस है। तो यहाँ से हमें दो वायर को ले लेना है। तो आप देख सकते हो कि यहाँ पर दो स्पीकर का कनेक्शन तो है, पर आईसी एक ही लगाई है बोर्ड में। सबसे पहले हम नेगेटिव को पता कर लेते हैं कि स्पीकर का ग्राउंड कहाँ पर होगा। तो इसे चेक कैसे करना है, तो हमारा जो मल्टीमीटर होता है उसके कंटिन्यूटी Tester से हम चेक करेंगे। एक तरफ हम ग्राउंड पिन पर कनेक्ट करेंगे और ये जो दो स्पीकर के हमने पॉइंट निकाले थे उसे हमें कनेक्ट करना है। जहाँ पर जहाँ पर भी बजर बजेगा वो हमारा नेगेटिव पिन होगा।
आप यहाँ पर देख सकते हो कि इस स्पीकर के राइट साइड पर हमें नेगेटिव दिखाई दे रहा है, मतलब यह हमारा नेगेटिव पिन होगा। तो यहाँ पर हमें स्पीकर का नेगेटिव वायर को कनेक्ट करना है और लेफ्ट साइड पर हमें पॉजिटिव को। तो यहाँ पर भी मैं कलर कोड का यूज़ करने वाला हूँ। तो ब्लैक वायर को मैंने राइट साइड पर कनेक्ट किया है और रेड वायर को हम लेफ्ट साइड पर कनेक्ट करेंगे। अभी हमारे स्पीकर के वायर भी रेडी है। अभी हमें इस amplifier board में इनपुट को ढूंढना है, तो इसके लिए मैंने यहाँ पर टेम्पररी एक स्पीकर को कनेक्ट कर दिया है आउटपुट से। तो यहाँ पर हमें इनपुट ढूंढने के लिए एक स्पीकर की ज़रूरत पड़ेगी। तो सबसे पहले मैं यहाँ पर कनेक्ट कर देता हूँ सप्लाई को। यहाँ पर मैं 12 वोल्ट का सप्लाई यूज़ करने वाला हूँ। एडाप्टर से मैंने सप्लाई दे दिया है। तो स्विच ऑन करने के बाद अभी हमें देखना है कि ये जो आईसी के सामने दो कैपेसिटर है, इनमें से किसी एक कैपेसिटर में हमें हमिंग की नॉइज़ आएगी जब हम Tester को उनके पिन में कनेक्ट करेंगे। तो जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हो कि इस पिन पर हमें एक नॉइज़ आ रही है, तो यहाँ पर हमें इनपुट देना है। 3.5 mm जैक का जो इनपुट होगा वो हमें यहाँ पर ही देना है। तो आप देख सकते हो कि ये जो कैपेसिटर है दूसरा वाला, उसके नेगेटिव में हमें हमिंग की नॉइज़ मिल रही है, मतलब ये हमारा इनपुट होगा। तो अभी हम इनपुट के भी कनेक्शंस कर लेते हैं। तो जैसे मैंने आपको बताया था कि इस कैपेसिटर के नेगेटिव पिन पर हमें हमिंग की नॉइज़ आ रही है, तो यहाँ पर मैंने एक ब्लू वायर को कनेक्ट कर दिया है। अभी आपको समझ लेना है कि ब्लू वायर मतलब हमारी पॉजिटिव होगी और एक ग्राउंड के लिए आप कहीं पर भी ग्राउंड को लगा सकते हो। तो यहाँ पर मैंने जहाँ सप्लाई का नेगेटिव लिया था वही हम कनेक्ट करेंगे ग्राउंड को। तो यहाँ पर हमारे इनपुट के दोनों वायर को मैंने कनेक्ट कर दिया है। तो फिर से आपको बता देता हूँ कि जो हमारा दूसरा कैपेसिटर है उसके नेगेटिव में मैंने इनपुट को कनेक्ट किया है। तो अभी हम एलईडी के कनेक्शंस कर लेते हैं। इसके लिए मैं पॉजिटिव में एक वायर और नेगेटिव में एक वायर को कनेक्ट कर लेता हूँ एलईडी के। और इस एलईडी के बहुत ही इजी कनेक्शंस है। इसका ग्राउंड हम कहीं पर भी दे सकते हैं और जो इसका पॉजिटिव है इसे हमें डायरेक्टली जहाँ से हमने इनपुट दिया था सप्लाई का वही हमें कनेक्ट कर देना है रेड वायर पर। मैं यहाँ पर इसे कनेक्ट करने वाला हूँ रेड वायर पे। और ये जो दो बचे हुए वायर है ये हमारे ऑडियो इनपुट के वायर है। अभी हम कनेक्शन करेंगे पोटेंशियोमीटर के साथ। अभी आप देख सकते हैं कि जैसे मैंने आपको बताया था ये वाइट वायर हमारी ग्राउंड है इनपुट की, तो इसे हम पोटेंशियोमीटर के फर्स्ट वाले पिन पर कनेक्ट करेंगे। और मैंने जैसे बताया था ब्लू वायर हमारी पॉजिटिव, मतलब जहाँ से हमने कैपेसिटर से नेगेटिव में लाया था वायर, इसे हमें पोटेंशियोमीटर के सेंटर वाले पिन पर कनेक्ट करना है। तो आप देख सकते हो कि ये जो ब्लू वायर हमने कैपेसिटर के नेगेटिव से लिया था उसे मैंने पोटेंशियोमीटर के बीच वाले पिन पर कनेक्ट किया है और ग्राउंड को फर्स्ट वाले पिन पर कनेक्ट किया है। अभी मैं इस पीसीबी को अच्छे से फिक्स कर देता हूँ डबल टेप की सहायता से, क्योंकि ये पीसीबी अंदर हिलना नहीं चाहिए, एक जगह पर फिक्स हो जाएगा इसे लगाने के बाद। अभी मैं यहाँ पर 3.5 पॉइंट एम एम का एक जैक लेने वाला हूँ। इसे मैंने पुराने ईयरफोन से निकाला हुआ है। सबसे पहले मैं आपको पिन बता देता हूँ कि ये जो फर्स्ट वाली पिन है ये हमारी ग्राउंड की पिन होती है और ये नीचे की लेफ़्ट राइट की पिन होती है। तो हमें लेफ़्ट राइट में से किसी एक का यूज़ करना है और ग्राउंड का यूज़ करना है। तो यहाँ पर मैं एक सिंपल वायर का यूज़ करने वाला हूँ। तो जो हमारा ग्राउंड है वहाँ पर मैं ऑरेंज कलर की वायर को कनेक्ट करने वाला हूँ और एक लेफ़्ट या राइट में से किसी पर भी हमें येलो वायर को कनेक्ट कर देना है। तो आपको ध्यान रखना है कि ग्राउंड पर हमारा ऑरेंज कलर है और इनपुट में येलो कलर का वायर का हमने यूज़ किया है। अभी हमारा ये जो जैक है वो रेडी हो चुका है। अभी हम इसके इनपुट में कनेक्शन करेंगे। तो यहाँ पर मैंने एक होल बनाया था, इसी से हम वायर को निकालेंगे। वायर को निकालने के बाद हमें यहाँ पर एक नॉट लगा देनी है ताकि अगर वायर खींच भी जाती है तो हमारा जो कनेक्शन है वो अंदर से छूटेगा नहीं, मतलब डिसकनेक्ट नहीं होगा वायर। फिर हमें इसको कहाँ पर कनेक्ट करना है वो मैं आपको बताता हूँ। तो जैसे कि मैंने आपको बताया था जो वाइट वायर है हमने फर्स्ट वाले पिन पर कनेक्ट किया था पोटेंशियोमीटर के, वो हमारी ग्राउंड है। तो ऑरेंज कलर की वायर हमारी ग्राउंड है, तो इसे हमें पोटेंशियोमीटर के फर्स्ट वाले पिन पर ही कनेक्ट करना है, मतलब ग्राउंड दे देना है। और जो येलो वायर है इसे हमें पोटेंशियोमीटर के थर्ड नंबर वाले लेग पर कनेक्ट करना है। तो यहाँ पर हमारा ऑडियो इनपुट का भी कनेक्शन हो चुका है। अभी हमारे दो वायर बचे हुए हैं, ये हमारे स्पीकर आउटपुट के हैं, तो इसे हम स्पीकर कनेक्टर पर कनेक्ट कर देते हैं। पॉजिटिव में हम रेड कलर के वायर को कनेक्ट करेंगे और नेगेटिव में ब्लैक कलर के वायर को। अभी हमारे सारे कनेक्शन हो चुके हैं। अभी हम इसे पैक कर देते हैं। तो आप यहाँ पर देख सकते हो कि कनेक्शन मैंने बहुत ही आसानी से आपको समझा दिया है। तो अभी हम इसे पैक कर लेते हैं बॉक्स को। तो यहाँ पर मैं वॉल्यूम कंट्रोलर के लिए नॉब का यूज़ करने वाला हूँ। ये भी आपको मार्केट में आसानी से मिल जाएगा, जहाँ पर आपने पोटेंशियोमीटर लिया है वहीं पर ये मिल जाएगा। तो इसे मैंने यहाँ पर लगा लिया है। अभी हमारा amplifier box बनकर रेडी हो चुका है। तो जो हमने जैक लगाया था 3.5 पॉइंट फाइव एम एम, इसे भी हम पैक कर लेते हैं। तो आप किसी भी चीज़ का यूज़ कर सकते हो, पेन का, स्केच पेन का। तो मैं इसे बना लेता हूँ। तो आप यहाँ पर देख सकते हो कि मैंने इस जैक को भी बना लिया है ग्लू गन का यूज़ करके, अच्छे से मैंने फिक्स कर दिया है। अभी हमारा amplifier box बनकर रेडी हो चुका है। तो आप यहाँ पर देख सकते हो कि ऊपर जो हम बॉक्स में कट्स आते हैं पहले से ही स्विच के, सॉकेट के, यहाँ पर आप चाहे तो पीसी पीवीसी शीट का यूज़ करके पैक कर सकते हो या फिर नहीं करोगे तो भी चलेगा। इस प्रकार से आप पीवीसी शीट लगाकर इसे पैक कर सकते हो। अभी मैं आपको इसकी टेस्टिंग करके दिखाता हूँ। तो यहाँ पर मैं चार इंच के स्पीकर पर आपको टेस्ट करके दिखाऊंगा। तो इस amplifier को इनपुट देने के लिए मैं एडाप्टर का यूज़ करने वाला हूँ, ट्वेल्व वोल्ट एडाप्टर। तो जहाँ पर हमने फीमेल कनेक्टर को कनेक्ट किया था वहाँ पर हम एडाप्टर के पिन को लगाएंगे। तो आप यहाँ पर देख सकते हो कि हम इसे कनेक्ट कर दिया है। अभी हम इसे कनेक्ट करेंगे बोर्ड से। तो आप यहाँ पर देख सकते हो कि ऑन ऑफ करने पर हमारी जो एलईडी है वो ऑन ऑफ हो रही है। इससे हमें पता चल जाएगा कि सप्लाई आ रही है या नहीं। तो अभी हमारा amplifier ऑन हो चुका है। तो ये है हमारा इनपुट।
तो सबसे पहले हम स्पीकर की वायर को भी कनेक्ट कर लेते हैं। तो यहाँ पर मैं चार इंच का स्पीकर कनेक्ट करने वाला हूँ। तो आप यहाँ पर देख सकते हो कि डायरेक्ट वायर स्पीकर से ही आई है। तो यहाँ पर दो वायर है स्पीकर के, इसे हम एक एक करके कनेक्टर में कनेक्ट करेंगे। अभी हम ऑडियो इनपुट देने के लिए मोबाइल को ऑडियो जैक कनेक्ट करेंगे। तो आप यहाँ पर देख सकते हो। अभी मैं थोड़ी देर के लिए चुप हो जाता हूँ, आप इसका ऑडियो क्वालिटी भी देख लीजिए। आप इसके वॉल्यूम को भी कंट्रोल कर सकते हो बहुत ही आसानी से। और मेरे एक्सपेक्टेशन से तो बहुत ही अच्छे इसका आउटपुट आ रहा है स्पीकर से। अभी मैं आपको दो स्पीकर को भी कनेक्ट करके दिखाता हूँ। यहाँ पर मेरे पास ऐसा ही और एक स्पीकर है, तो इसे भी हम कनेक्ट कर लेते हैं इस स्पीकर कनेक्टर में। तो आप इसे दो स्पीकर को भी चला सकते हो इस amplifier पर। आप इस पर चार इंच तक के स्पीकर को आसानी से चला सकते हो। और यहाँ पर मैं आपको एक और बात बताना चाहता हूँ कि मैंने यहाँ पर होल नहीं बनाए हैं हीट सिंक के बैक साइड पर। तो यहाँ पर आप होल बना दीजिए ताकि जो इसकी हीट होगी वो बाहर जाएगी और ये आईसी जल्दी से ठंडी होती रहेगी। तो यहाँ पर मैंने ऊपर इसीलिए पीवीसी शीट नहीं लगाया है क्योंकि इसमें हवा आती रहे और हीट हीट ज़्यादा अंदर नहीं हो। तो आपको ये amplifier box कैसे लगा और एक ख़राब TV Kit से हमने amplifier को बनाया है, तो ये वीडियो कैसी लगी आपको कमेंट करके ज़रूर बताइए। और अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल पे नए हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन को भी क्लिक कर दीजिए। तो चलिए मिलते हैं अपनी अगली वीडियो में।